हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं filmykhichdi, मैं हूं रूना आशीष और चलिए अब मैं आपको खबर देने के लिए आ गई हूं कि सायली की शादी के बारे में क्या-क्या चल रहा है। फ्रेंड्स, एक तो बड़ी ही खूबसूरत और दिल को चुराने वाली पिक्चर्स आ रही है सायली की और देखकर बस ऐसे ना बैठकर देखने की इच्छा होती है। उसकी आंखों की जो खुशी है, बातचीत में जो खनक आती है उनकी आवाज में, वो देख के सीरियसली कहने की इच्छा होती है कि भाई नजर ना लगे, बड़ी खूबसूरती से तुम्हारी जिंदगी की, नई जिंदगी की शुरुआत हो और वैसे ही आगे बढ़ती रहो। सो फ्रेंड्स, एक के बाद एक रस्में की जा रही हैं। uh, पहले तो जैसे होता है mehandi की रस्म निभाई गई है और वो क्या घर वाले क्या दोस्त क्या सभी के हाथ में mehandi रच चुकी है। वैसे भी शुभ कार्य जब होता है तो mehandi लगाई जाती ही है। <laughs> मेरे भी हाथ में लगाई थी घर में जब पूजा थी तो। उसके बाद एक रस्म होती है हरी चूड़ियां पहनने की, मराठी शादी में ये रस्म निभाई जाती है। आ, होता कुछ ऐसे कि जैसे आपने देखा होगा वो जो चूड़ा पहनती है वैसे ही आ, ये हरी चूड़ियां पहनने का जो रिवाज है वो मराठी में होता है, तो वो रस्म भी पूरी हो चुकी है। उन्होंने अपने इंटरव्यू में मुझे बताया था कि अब जब superstarsingers2 शुरू होने वाला है तब उनके पास दो दो रीजंस होंगे खुश होने के। एक तो नया शो है जो ऑन एयर जाने वाला है, उनके चुने हुए कुछ बच्चे हैं जो परफॉर्म करने वाले हैं, तो उस बात की खुशी तो बहुत सारी है ही। साथ ही में आ, जो शादी है उसकी कुछ रस्में भी सेम डे पर होने वाली हैं, तो उनकी haldi की रस्म होने वाली है, ऐसा उन्होंने मुझे अपने इंटरव्यू में बताया था। तो वो आ, अच्छा है, haldi का जो जगह है वो भी अच्छे से सजाई जा चुकी है और जो आपकी सायली मैडम है बाकायदा एकदम स्टाइल से, धांसू स्टाइल से एंट्री करने वाली है और बस सारे जलवे बिखेरते हुए वो पहुंचने वाली है अपने haldi की रस्म निभाने के लिए। नव जो एक नई लड़की, नई दुल्हन जो लड़की रहते हैं उसे मराठी में सौभाग्य कांक्षिणी बोला जाता है। सो haldi की रस्म निभाई जाती है उसमें ताकि स्वस्थ भी रहे और चेहरे पर एक अलग सी आभा भी आती है haldi की वजह से और सारे ही लोग मस्ती के साथ haldi खेलते हैं। और पहले लड़के को haldi लगाई जाती है, फिर वो जो लड़के लड़के की एक छोटी सी haldi का एक छोटा सा पार्ट जो है, एक छोटा सा भाग जो है वो लड़की को लगाया जाता है। इसे बोलते हैं कि झूठी haldi आई है दुल्हन की, ताकि वो प्यार और वो स्वास्थ्य और साथ बना रहे, ऐसा कहा जाता है। सो ब्यूटीफुल, अच्छा लगता है ये सब रस्में देखते हुए। उसके बाद सर्टनली 24 की इनकी शादी है और धवल भी कम नहीं है, धवल भी उतने ही ईगरली इस रस्म की, इस दिन का वेट कर रहे थे और उनके भी तरफ से बहुत सारे लोगों के अपडेट्स ऐसे आते रहते हैं जिसे देखकर बड़ा मजा आता है। तो भाई सायली खुश रहिए, नजर ना लगे, अच्छे से अपने इस इम्पोर्टेंट डे को मनाइए। filmykhichdi की तरफ से आपको जितने भी बड़े मेंबर्स हैं उनका आशीर्वाद, जितने भी आपके समान उम्र वाले हैं फैमिली में, वो सभी आपको बधाइयाँ दे रहे हैं और जो आपसे कम उम्र वाले हैं वो आपको देखकर बहुत खुश हो रहे हैं। सो लगे रहिए, अच्छे से अपने इस इम्पोर्टेंट दिन को मनाइए। चलिए फ्रेंड्स, अब आप मुझे बताइए सायली को आप क्या आशीर्वाद देने वाले हैं, लिख कर बताइए। जय हिंद।